स्वाभिमान से बढ़कर कुछ नहीं, अपना आत्मसम्मान सबसे पहले होता है। आत्मसम्मान एक ऐसी चीज़ होती है जो हमें सबसे ऊपर रखनी चाहिए, क्योंकि जब हम अपने आत्मसम्मान को नीचे गिराकर कोई भी कार्य करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर एक घुटन होती है और हम कभी खुश नहीं रह पाते। इसलिए दूसरों का सम्मान करिए, पर अपना आत्मसम्मान भी बनाए रखिए। नंबर एक, जब भी कोई बात खुद के स्वाभिमान पर आ जाए तो आपका कोई कितना भी खास हो, उससे दूर हो जाना बेहतर होता है। स्वाभिमान के साथ ही कोई भी रिश्ता खूबसूरत हो सकता है। नंबर दो, कभी-कभी रिश्तों के लिए आप खुद को इतना झुका देते हैं कि सामने वाले की गलत बात पर भी आपका मन ना होने के बावजूद आप उसकी मर्ज़ी के अनुसार कार्य करते हैं। ऐसा ना करें, क्योंकि मन से किए गए कार्य से खुशी मिलती है, ज़बरदस्ती से किए हुए कार्यों से नहीं। नंबर तीन, जो रिश्ता आपका अपना होगा वह कभी आपको झुकाएगा नहीं, ना ही आपके आत्मसम्मान को ठेस पहुँचने देंगे। इसलिए कभी भी आत्मसम्मान के विरुद्ध कोई कार्य ना करें। नंबर चार, जो लोग आपको महत्व ना दें उनके पीछे ना भागें। ऐसे लोगों के साथ से बेहतर होगा कि आप अकेले रहें और अपने आत्मसम्मान के साथ रहें। किसी के पीछे भागने से आप उनकी नज़रों में अपने आत्मसम्मान को ही गिरा देते हैं। नंबर पाँच, जो लोग आपका सम्मान ना करें आपको भी ऐसे लोगों के बारे में परवाह नहीं करनी चाहिए। इसे जिसको अहंकार समझना हो समझे, पर यह खुद का आत्मसम्मान होता है, ना कि अहंकार। नंबर छः, कोई भी चीज़, व्यक्ति और कोई भी रिश्ता हो, अपनी अहमियत को कम मत समझिए, क्योंकि किसी भी व्यक्ति के लिए खुद के आत्मसम्मान से बढ़कर और कुछ भी नहीं होता। नंबर सात, जिस जिस दरवाजे पर जाकर आपकी इज्जत ना हो वहाँ दोबारा कभी ना जाएँ, क्योंकि जो व्यक्ति आपकी बेइज्जती कर सकता है और आप दोबारा वहाँ जाएँगे तो ऐसा करने से आप अपना सम्मान खुद ही कम करेंगे। नंबर आठ, दूसरों पर ध्यान देने से अच्छा है हम खुद पर ज़्यादा ध्यान दें। दूसरों की खुशी और इच्छाओं के लिए खुद की खुशी को ना मरने दें। नंबर नौ, अपना आत्मसम्मान और इज्जत हमारे हाथ में ही होती है। जब हम खुद का सम्मान करेंगे तभी दूसरे भी हमारा सम्मान करेंगे। नंबर दस, अपने आप को बेहतर बनाएँ। जो लोग आज आपको सम्मान नहीं दे रहे हैं कल वही आपका सम्मान करने के लिए मजबूर हो जाएँ। इसलिए खुद का सम्मान करिए, खुद को बेहतर बनाएँ, दूसरों पर कम ध्यान दें। समाज चार लोगों का होता है, वह चार लोग जो कभी भी हमारे काम नहीं आते, जिन चार लोगों की परवाह करते हुए हम हमेशा अपने मन के विरुद्ध काम करते हैं। इसलिए अपने मन की सुनें और अपने आत्मसम्मान को <clears throat> ध्यान में रखकर कार्य करें। हम खुद को पसंद आने चाहिए, ना कि दुनिया को।